आज हम बनाएंगे बहुत ज़्यादा टेस्टी और बहुत आसानी से बनने वाली मूंग दाल की बर्फ़ी। ये बर्फ़ी बहुत ज़्यादा इजी है और बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम एक कढ़ाई लेंगे और इसमें डालेंगे लगभग दो कप भर के दूध। दूध डालने के बाद हमें इसमें डालना है लगभग वन फोर्थ कप चीनी। इसको हमें गैस पे चढ़ाने से पहले ही दूध में चीनी को मिला देना है। इसके बाद हम इसको गैस पे चढ़ा के लगभग 10 मिनट के लिए हम उबाल लेंगे। इसका हमें कंडेंस मिल्क बनाना है, तो इसको बिल्कुल हाई फ्लेम पे हमें 10 मिनट तक उबालना है। अगर हम दूध को नॉर्मली उबालते हैं तो उसका मावा बन जाता है, लेकिन चीनी डालने से इसका कंडेंस मिल्क बन जाएगा, जिससे आप कोई भी मिठाई आराम से बना सकते हैं। आप इसको बना के लगभग एक महीने के लिए स्टोर भी कर सकते हैं फ्रिज में। तो इसको उबलते हुए लगभग पाँच छः मिनट हो गए हैं, ये अभी हल्का गाढ़ा हो गया है, लेकिन हमें इसको थोड़ा सा और पकाना है। तो लगभग दस मिनट बाद हमारा कंडेंस मिल्क बिल्कुल तैयार है। इसको आप स्टोर करके एक महीने तक रख सकते हैं और इसमें कोई भी मिठाई बना सकते हैं। अब हम लेंगे लगभग एक कप मूंग दाल। इसको मैंने तीन से चार घंटे के लिए अच्छे से पानी में भिगो दिया था। ये भीग के अच्छे से फूल गई है। इसका हमें सारा पानी निकाल के इसको हमें अच्छे से पीस लेना है। तो हम एक मिक्सी का जार लेंगे और उसमें सारी मूंग दाल को डाल के अच्छे से पीस लेंगे। आप चाहे तो इसको हल्का दरदरा भी रख सकते हैं। तो हमने दाल को अच्छे से पीस लिया है। बस इसमें एक ही बात का ध्यान रखना है कि दाल को पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए, बिना पानी के ही पीसना है। अब हम एक कढ़ाई लेंगे और उसमें डालेंगे लगभग एक कटोरी देसी घी। जितनी हमने दाल ली है उतनी ही हमें घी लेना पड़ेगा इस मिठाई में। जैसे ही घी थोड़ा गर्म होगा इसमें हम डालेंगे एक चम्मच, लगभग दो चम्मच बेसन और एक चम्मच सूजी। और इसको लगभग एक से दो मिनट तक, जब तक बेसन का कलर हल्का गोल्डन नहीं हो जाता, हम घी में फ्राई कर लेंगे। इससे मिठाई का टेस्ट वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और वो थोड़ी दानेदार हो जाती है। अब हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो करके इसमें पीसी हुई दाल को डाल देंगे। दाल डालते ही आपको इसको लगातार एक दो मिनट तक मिलाते जाना है, नहीं तो दाल में गुठलियाँ पड़ जाएगी। लेकिन एक मिनट तक आप लगातार चला लेंगे तब दाल बिल्कुल दानेदार हो जाएगी। गैस की फ्लेम को स्टार्टिंग में हमें बिल्कुल लो करनी है, या फिर आप थोड़ी देर के लिए बंद भी कर सकते हैं जब तक दाल थोड़ी सी दानेदार नहीं हो जाए। तो दाल को डाल के मैंने लगभग दो मिनट तक सेक लिया था। अब ये आराम से दानेदार हो गई। तो अब इस गैस की फ्लेम को ऑफ करके गैस की फ्लेम को बिल्कुल हाई करके आप इसको आराम से सेक सकते हैं। हमें इसको लगभग दस मिनट तक सेकना है। जैसे जैसे हम इसको सेकते जाएंगे ये बहुत ज़्यादा दानेदार होती जाएगी और इसका कलर भी बदलता जाएगा। तो हमें इसको लगभग गोल्डन ब्राउन होने तक 10 से 15 मिनट तक सेकना है। जितनी अच्छी हम दाल सेकेंगे हमारी मिठाई भी उतनी ही अच्छी बनेगी।
तो दाल को सेकते हुए लगभग 10 मिनट हो गए हैं। ये बहुत ज़्यादा दानेदार हो गई है और थोड़ी सी ड्राई भी हो गई है। तो अब हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे और इसके लिए शुगर सिरप बनाएंगे। तो साइड में एक दूसरी कढ़ाई लेंगे और इसमें डालेंगे लगभग एक कटोरी चीनी। जितनी हमने दाल ली थी उतनी ही हमें चीनी लेनी है। और इसमें हम डालेंगे एक कटोरी पानी और इसको लगभग दो से तीन मिनट तक उबलने देंगे। हमें कोई भी तार की चाशनी नहीं बनानी है, बस चीनी को पानी में अच्छे से मिक्स करना है। इसमें हम डालेंगे हलवे वाला ऑरेंज फूड कलर और थोड़ी सी कुटी हुई इलायची। बस एक बार ही अच्छे से उबल जाए, उसके बाद हम इसको जो हमारी दाल थी सिकी हुई उसमें डाल देंगे। गैस को हमें बिल्कुल लो ही रखना है और इसके अंदर गरम-गरम हम जो चाशनी हमने बनाई थी वो डाल देंगे। जैसे ही हम इसमें चाशनी डालेंगे, दाल इसको पी के अच्छे से फूलना स्टार्ट हो जाएगी। हमें इसको लगातार चलाते रहना है ताकि बीच में बिल्कुल भी चिपके नहीं। इस स्टेज में हमने जो कंडेंस मिल्क बनाया था वो भी हम इसमें डाल देंगे। इसको मैंने लगभग एक से दो घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया था, इसलिए काफ़ी गाढ़ा हो गया है। कंडेंस मिल्क डाल के इसको अच्छे से दाल में मिक्स कर देंगे और गैस की फ्लेम को लो ही रखेंगे, नहीं तो इस स्टेज पे दाल थोड़ी सा जलना स्टार्ट हो जाती है। तो हमारी जो बर्फ़ी थी वो लगभग तैयार है। एंड में हम इसमें डालेंगे एक चम्मच घी। एंड में घी डालने से इसमें एक बहुत अच्छी शाइन आएगी और घी का अलग से फ्लेवर आ जाएगा। इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। जैसे ही थोड़ी सी ठंडी हो जाएगी, एक मोल्ड में जिसको हमने घी से अच्छे से ग्रीस कर दिया था, हमारी सारी चक्की को इसके अंदर जमा देंगे। हमारी मूंग दाल की बर्फ़ी अब बिल्कुल तैयार है। इसको एक घंटे के लिए हम सेट होने रख देंगे और उसके बाद कट कर लेंगे। ये जो मिठाई है आप लगभग एक से दो वीक तक खा सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। एक बार आपकी रेसिपी ज़रूर ट्राई करना। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।